लेकिन एक बार फिर से बाद चुनावें की चुनावी शोर जरूर थम गया हो तो चुनावी हल चले बहुत तेज़ और चार जून तक मुझे लगता है कि हल चले रहेंगे बड़ी खबर यह है कि चुनाव आयोग से इंडी गड़ बंधन मिलेगा शाम की साड़ी चार का बक्त बताया जा रहा है जब चुनाव आयोग से मुलकात होगी इंडी गड़ बंधन की से पहले कल आपको याद होगा कि मलिकार जून खबरी के आवास पर जो विपक्ष गल है जो इंडी गड़ बंधन है उसका जमामदा लगा था जीत का दावा क्या जा रहा था और आ आज कौमरे सद्याग जी और राहूल जी ने हमारे सारे उमीद्वारों के साथ जूम से बात की और बिल्कुल साफ हो गया है कि इंडीया जन बंधन को और कर सभी इंडीया जन बंधन की पार्टियों भी भी थे खरगेजी के घर में और हरे एक राच्य में जो जमीनी स्थि तो जैराम रमेश को अभी आप सुन रहे थे जिन्होंने ये जानकारी दिये कि शाम के साथे चार बचे चुनाव आयोक से इंडी गर्बंधन मुलाकात करने वाला है अब इस मुलाकात में क्या कुछ चर्चा होगी वो देखना बहुत जादा महत्वपून है लेकिन इससे पहले भी कई डेलिगेशन चुनाव के दर्म्यान भी आपको याद होगा कि चुनाव आयोक से मुलाकात कर चुका है और अब क्योंकि नतीजे आने में जादा वक्त शेश नहीं है और 40 खंटे का वक्त बचा हुआ है लेकिन उससे पहले जो एक्जिट पॉल सामने आ रहे है वो बीज़पी को बढ़त बनाते हुए नजर आते हैं और अब ख़बर ये कि चुनाव आयोक आज इंडी गडबंधन से मुलाकात करेगा